आज का हमरा वीडियो पाप मोचनी एकादसी के बारे में हैं दोस्तों चेत्रमास के कुरुष्ण पक्स की एकादसी को पाप मोचनी एकादसी कहते हैं 2019 में 31 मार्च को पाप मोचनी एकादसी आ रही अर्जुन ने जब भगवान कुष्णा को पूछा कि प्यक्ति से अगर जाने अंजाने में कोई पाप हो जाए तो हम उससे के समक्त हो सकते हैं भगवान ने उनको एक कथा सुनाई राजा मांदान्दा ने बोमस रूसी से यही सवाल पूछा था तब उन्होंने उनको कथा सुनाई थी जो मैं अब आपको सुना रहा चेत्ररत नाम के सुन्दरवन में चैवन रूसी का पुत्र मेगावी बहुत कठो तपस्या कर रहा थी तबी वन में से महंजु गोसा नाम कप्षरा निकली वो रूसी पुत्र पे मोहित हो चुकी थी इसलिए वो उनको मनाने का यतने करने लगी एसे में काम देव भी वहां से गुजरे उन्होंने उसे मदद की रूसी पुत्र उस पे मोहित हो गए और अपनी तपस्या भूल गए और काम रत हो गए वर्षव बाद जब उनकी आखे खुली तब वो क्रोध करने लगे और उन्होंने अपसराज को पिसाचिनी बनने का शाप दे दिया पिसाचिनी बनने के बाद अपसराज बहुत दुखी थी उन्होंने रूशी से उनको साप मुक्त करने किया कहा तब रूशी ने उनको पाप मुचनी एकादसी के दिन रद करने का और भगवान विष्णू का नाम लेने को कहा इससे अपसरा अपने पापों से मुक्त हो गए अब कैसे करते हैं पूजा इस दिन इस दिन बगवान विष्णू के चतूर रूप की पूजा होती है शुर्यदय होते ही कथा का पाठ करना चाहिए पूरी राद जागरन करना चाहिए और इस दिन भजन कितन भी खास करना चाहिए क्योंकि इस दिन भजन कितन करने से सहस्टे गोधान जितना फल्प्राप्ट होता है रामबनों को भजन करवाना चाहिए और उनको दक्सिना देने चाहिए उसके बादी स्वयम भजन करना चाहिए